जी के मस्ती एम एस में आप लोगों का फिर एक बार स्वागत है। हिस्ट्री से लूसेंट बुक का जो चौथा टॉपिक चल रहा था ऑप्शनल हिस्ट्री से मौर्य काल, उसके साठ क्वेश्चन हो गए थे और लूसेंट एक्सप्लेन हो चुका था, किरण एक्सप्लेन हो चुका था। आज हम जो इकसठ से और जो समस्त क्वेश्चन है इसमें ऑप्शनल वाले वो सारे कर लेंगे। तो इकसठवां क्वेश्चन है, किसने पाटलिपुत्र को पोलीब्रोथा कहा? पोलीब्रोथा मेगस्थनीज ने कहा था पाटलिपुत्र को। मेगस्थनीज ने पोलीब्रोथा कहा था। मौर्य काल में एग्रनोमाई किसे कहा जाता था? तो मौर्य काल में एग्रनोमाई जो है वो सड़क निर्माण अधिकारी को कहते थे। एग्रनोमाई जो है सड़क निर्माण अधिकारी को कहते थे एग्रनोमाई, है ना। और मुद्रा तथा टकसाल का जो अध्यक्ष होता था वो लक्षणा अध्यक्ष होता था। नेक्स्ट, मौर्य काल में गुप्तचरों को क्या कहा जाता था? तो मौर्य काल में गुप्तचरों को गूढ़ पुरुष कहा जाता था। क्या कहा जाता था? गूढ़ पुरुष। नेक्स्ट है चौसठवां क्वेश्चन, किस श्रीलंकाई शासक ने अपने आप को मौर्य सम्राट अशोक के आदर्शों के अनुरूप ढालने की कोशिश की? तो तिस्स एक सम्राट था श्रीलंका का, तिस्स, उसने अशोक के आदर्शों के अनुरूप ढालने की कोशिश की। ना महाबली, ना वीर सिंधे, ना राणा सिंधे, तिस्स ने अशोक के आदर्शों के अनुरूप अपने को ढालने की कोशिश की। किस जैन ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य के जैन धर्म अपनाने का उल्लेख मिलता है? तो परिशिष्ट वर पर्वन, परिशिष्ट पर्वन जो है इस जैन ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य के जैन धर्म अपनाने का उल्लेख मिलता है, परिशिष्ट पर्वन। छाछठवां क्वेश्चन है, किस महीने से मौर्यों का राजकोषीय वर्ष आरंभ होता है? मतलब फिस्कल ईयर आरंभ होता है, तो आषाढ़ जुलाई से मौर्यों का राजकोषीय वर्ष आषाढ़ से प्रारंभ होता है। सड़सठवां क्वेश्चन, किन किन दक्षिण भारतीय जातियों का उल्लेख अशोक के शिलालेख में किया गया है? तो पहला, तीसरा, चौथा और पांचवा, मतलब चोल शिलालेख, पल्लव शिलालेख, पांडु शिलालेख, सती सतीपुत्र शिलालेख, केरल पुत्र शिलालेख, विष्णुकुंड, ये छह ऑप्शन में दिए हैं। तो कह रहा है पहला, पहला यानी चोल शिलालेख, फिर तीसरा, तीसरा यानी पांड्य शिलालेख, चौथा यानी सतीपुत्र शिलालेख और पांचवा यानी केरल पुत्र शिलालेख। तो इन चार शिलालेखों में दक्षिण भारतीय जातियों का उल्लेख है। चोल, पांड, सतीपुत्र, केरल पुत्र। तो इन शिलालेखों में जो है, इसने दक्षिण भारतीय जातियों का उल्लेख किया है। पहले शिलालेख में पशुबल निषेध किया गया है। दूसरे शिलालेख में मनुष्य एवं पशु चिकित्सा व्यवस्था तथा विदेशों में धम्म प्रचार का उल्लेख मिलता है दूसरे शिलालेख में। तीसरे शिलालेख में राजू के एवं युक्त की नियुक्ति तथा राजकीय अधिकारियों को हर पाँच वर्ष पर राज्य भ्रमण करने का आग्रह है तीसरे शिलालेख में। चौथे शिलालेख में भेरी घोष की जगह धम्म घोष की घोषणा की गई है। पाँचवें शिलालेख में धम्म महामात्रों की नियुक्ति हुई है, धम्म महामात्रों की नियुक्ति हुई है। छठा शिलालेख प्रशासनिक सुधारों एवं आत्मनियंत्रण की शिक्षा का उल्लेख करता है, छठा शिलालेख। सातवां शिलालेख अशोक की सभी धार्मिक मतों के प्रति निष्पक्षता। सातवें शिलालेख में अशोक की सभी धार्मिक मतों के प्रति निष्पक्षता। आठवें शिलालेख में बोध गया की यात्रा का उल्लेख एवं बिहार यात्रा के स्थान पर धम्म यात्रा का प्रतिपादन आठवां शिलालेख। नवें शिलालेख में सच्ची भेंट तथा सच्चे शिष्टाचार का उल्लेख। नवें शिलालेख में सच्ची भेंट तथा सच्चे शिष्टाचार का उल्लेख। दसवें शिलालेख में राजा तथा उच्च अधिकारी हमेशा प्रजा का हित का सोचे, ऐसा दसवें शिलालेख में कहा गया है। ग्यारहवें शिलालेख में धम्म की व्याख्या की गई है, धम्म की। बारहवें शिलालेख में धार्मिक सहिष्णुता पर ज़ोर एवं स्त्री महामात्रों की नियुक्ति की गई है। तेरहवें शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन एवं अशोक के हृदय परिवर्तन की बात की गई है तथा धम्म विजय की घोषणा भी की गई है तेरहवें शिलालेख में। विदेशों में धम्म प्रचार यानी पाँच विदेशी राज्यों की चर्चा भी की गई है तेरहवें शिलालेख में। चौदहवें शिलालेख में पहले तेरह शिलालेखों का पुनरावलोकन तथा जनता को धार्मिक जीवन बिताने के लिए प्रेरित किया गया है चौदह शिलालेखों में। तो ये तो शिलालेख थे। तो दक्षिणी भारतीय जातियों का उल्लेख पहले शिलालेख में, तीसरे, चौथे, पांचवें यानी चोल शिलालेख में, पांड शिलालेख में, सतीपुत्र शिलालेख में और केरल पुत्र शिलालेख में। अड़सठवां क्वेश्चन है, अशोक के बारे में जानने के लिए सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है क्या है? शिलालेख। अशोक के काल में कौन सी लिपि दक्षिण भारत में परिवर्तित हुई थी? तो ब्राह्मी लिपि जो थी वो दक्षिण भारत में परिवर्तित हुई थी अशोक के काल में। सत्रहवां क्वेश्चन, अशोक का अभिलेख भारतीय उपमहाद्वीप के बाहर भी पाया गया है, निम्नलिखित में से किस देश में? तो अफगानिस्तान में पाया गया है भारतीय ये अशोक का अभिलेख।
इकहत्तरवां क्वेश्चन है, अत्यंत पालिश किए गए एकाश्म अशोक स्तंभ जिस पांडुरंजित बालुकाश्म के एकल टुकड़ों में तच्छित किए गए, उसे साधारणतः कहाँ की खादानों से निकाला गया? तो मिर्जापुर के समीप चुनार की खानों से। अत्यंत पालिश किए गए एकाश्म अशोक स्तंभ जिस पांडुरंजित बालुकाश्म के एकल टुकड़ों में तच्छित किए गए, उसे साधारणतः मिर्जापुर के समीर चुनार खादानों से निकाला गया। ये कई बार क्वेश्चन आया है। पालिश किए गए एकाश्म अशोक स्तंभ जिस पांडुरंजित बालुकाश्म के एकल टुकड़ों में तच्छित किए गए, उसे मिर्जापुर के समीप चुनार खादानों से। बहत्तरवां क्वेश्चन है, भारती लिखने की कला नहीं जानते या किसकी उक्ति है? तो भारती लिखने की कला नहीं जानते या युक्ति मेगास्थनीज की है। किस मौर्य सम्राट ने या विदेशी राजा सीरिया के एंटियोकस प्रथम से अंजीर, शराब और दार्शनिक की दार्शनिक को भारत भेजने का आग्रह किया था? तो एंटीयोकस प्रथम से अंजीर, शराब और दार्शनिक भेजने का आग्रह बिंदुसार ने किया था, बिंदुसार ने किया था। चौथवा क्वेश्चन है, अशोक द्वारा कलिंग पर चढ़ाई की जानकारी के लिए कौन सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है? तो तेरहवां बृहत शिलालेख, तेरहवें शिलालेख में ही बताया गया है। कलिंग युद्ध का वर्णन है, अशोक के हृदय परिवर्तन की बात है और धम्म विजय की घोषणा है। विदेशों में धम्म प्रचार, पाँच विदेशी राज्यों की चर्चा भी इसी में है। अगला है, बिंदुसार की मृत्यु के समय अशोक किस प्रांत का गवर्नर था? तो उज्जैन प्रांत का गवर्नर था। कहाँ का? उज्जैन प्रांत का गवर्नर था। किस शिलालेख में अशोक ने घोषणा की कि सारी प्रजा मेरी संतान है? तो पृथक पृथक शिलालेख में सारी प्रजा मेरी संतान है। कौन सी घोषणा युद्ध और हिंसा के प्रति अशोक के आंतरिक दुख को स्पष्ट करता है? तो कलिंग का जो पृथक शिलालेख है उसमें युद्ध और हिंसा के प्रति अशोक के आंतरिक दुख को स्पष्ट किया जाता है। अठहत्तरवां क्वेश्चन है, किस शिलालेख में अशोक की यह घोषणा अंकित है? किसी भी समय चाहे मैं खाता रहूँ या रानी के समय विश्राम करता रहूँ या मैं अपने अंतः स्थल में रहूँ, मैं जहाँ भी रहूँ, मेरे महामात्य मुझे सार्वजनिक कार्य के लिए संपर्क कर सकते हैं। ये छठे शिलालेख में बताया गया है। प्रशासनिक सुधारों एवं आत्मनियंत्रण की शिक्षा का उल्लेख छठे सुधारों, छठे शिलालेख में है। अठहत्तरवां क्वेश्चन है, उनहत्तरवां क्वेश्चन है, ए, कौन अवरोही क्रम में मौर्य प्रशासन के अधिकारियों का नाम बताता है? तो सबसे पहले प्रादेशिक, फिर राजुक, फिर युक्तक, ऐसे थी प्रशासन की व्यवस्था मौर्य काल में। पहले प्रादेशिक, फिर राजुक, फिर युक्तक।
अस्सी जो है विष्ट विष्ट बेगारी को कहते हैं, विष्ट बेगारी है। इक्यासीवा क्वेश्चन है, मौर्य काल में सीता से तात्पर्य है, राजकीय भूमि से प्राप्त आय को सीता कहते थे मौर्य काल में। बयासीवा क्वेश्चन है, मौर्य कला का सबसे अच्छा नमूना कौन है? तो स्तंभ जो है वो मौर्य कला का सबसे अच्छा नमूना है स्तंभ। ना स्तूप है, ना गुफा निर्माण है, ना चैत्य है, सबसे अच्छा मौर्य कला का मौर्य कला का नमूना है स्तंभ। अगला है, कहाँ से प्राप्त अभिलेखों से मौर्य काल में अकाल, सूखा जैसे दैवी प्रकोप प्रकोप के समय राज्य द्वारा राहत कार्य किए जाने का विवरण मिलता है? तो महास्थान बांग्लादेश में जो है और सोहगौरा उत्तर प्रदेश, महास्थान बांग्लादेश और सोहगौरा उत्तर प्रदेश से प्राप्त अभिलेखों में मौर्य काल में अकाल, सूखा जैसे दैवी प्रकोप के समय राजा द्वारा राहत किए जाने का विवरण मिलता है। अशोक ने श्रीलंका में बौद्ध धर्म का प्रचार हेतु किसे भेजा? तो महेंद्र और संघमित्रा इन दोनों को भेजा। अशोक के मनसेहरा यानी पाकिस्तान, अशोक के मनसेहरा एवं शहबाजगढ़ी पाकिस्तान में ये दोनों हैं, मनसेहरा और शहबाजगढ़ी से प्राप्त बृहत शिलालेखों में किस लिपि का प्रयोग किया गया है? तो मनसेहरा एवं शहबाज से प्राप्त बृहत शिलालेखों में खरोष्ठी लिपि का प्रयोग किया गया है। कहाँ से अशोक के दो भाषाई यानी ग्रीक और आरामाइक, दो भाषाई ग्रीक और आरामाइक अभिलेख प्राप्त हुए, मतलब दो भाषा में लिखे गए अभिलेख प्राप्त हुए हैं अशोक के। तो सर ए कुला या कंधार से, कंधार से ग्रीक और अरमाइक भाषा में लिखे गए अभिलेख प्राप्त हुए हैं। सत्तासीवां क्वेश्चन है, कौटिल्य द्वारा रचित अर्थशास्त्र कितने अधिकरणों में विभाजित है? पंद्रह अधिकरणों में विभाजित है कौटिल्य द्वारा लिखी गई अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र में उल्लिखित सप्तांग में शामिल थे राजा क्षेत्र, राजा क्षेत्र, प्रशासन एवं कोष, ये सप्तांग में शामिल थे। सप्तांग में राजा, क्षेत्र, प्रशासन एवं कोष। नवासीवां क्वेश्चन है, अशोक का समकालीन तुर्मय कहाँ का राजा था? तो अशोक का समकालीन तुर्मय जो राजा था वो मिस्र का राजा था। नब्बेवां क्वेश्चन है, किसके शासनकाल में डायमेकस यानी डिमेकस भारत आया था? तो बिंदुसार के शासनकाल में डायमेकस या डिमेकस भारत आया था। और मौर्य काल का लास्ट क्वेश्चन है इक्यानवे, किन अभिलेखों में से किसमें अशोक का नाम उल्लेख हुआ है? तो गुर्जरा में जो अभिलेख है उसमें जो है अशोक का नाम उल्लेख हुआ है गुर्जरा में। तो ये तो मौर्य काल के सारे क्वेश्चन।